कंप्यूटर प्रोफेशनल एसोसिएशन Himachal Pradesh ने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर व तकनीकी शिक्षा मंत्री रामलाल मारकंडा से मुलाकात की और उन्हें छह सूत्रीय मांग पत्र सौंपा। इस दौरान एसोसिएशन ने हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय में वर्ष 2017 से लंबित पीजीटी आईपी के केस को शीघ्र निपटाने तथा पीजीटी आईपी विषय के नियुक्ति एवं पदोन्नति नियमों में पाँच वर्ष के शैक्षणिक अनुभव की शर्त को हटाने की मांग की है। एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष पीयूष सेवल ने कहा कि वर्तमान में हिमाचल प्रदेश में जहाँ लगभग हर विषय में सरकार द्वारा विद्यालयों में अध्यापकों की नियुक्तियाँ की जा रही है, वहीं कंप्यूटर अध्यापकों की नियुक्तियों का कहीं जिक्र तक भी नहीं किया जा रहा है, जबकि वर्तमान समय में कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी की महत्व को नकारा नहीं जा सकता है। उन्होंने कहा कि एसोसिएशन ने हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में लेक्चर कंप्यूटर साइंस विषय के चल रहे साढ़े आठ सौ से अधिक रिक्त पदों को भरने, हिमाचल प्रदेश के सरकारी महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर कंप्यूटर एप्लीकेशन के पदों को भरने और हिमाचल प्रदेश के सभी स्कूलों में कंप्यूटर की शिक्षा को अनिवार्य रूप से पहली कक्षा से शुरू करने, हिमाचल प्रदेश में टीजीटी कंप्यूटर साइंस के पदों को सृजित करके उनकी नियुक्तियाँ करने तथा हिमाचल प्रदेश में सूचना प्रौद्योगिकी के उद्योगों को स्थापित करने की मांग की है।
इसमें हमने आज माननीय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी और माननीय तकनीकी शिक्षा मंत्री श्री रामलाल मारकंडा जी से मुलाकात की और उन्हें एक छः सूत्रीय ज्ञापन हमने सौंपा। और इन ज्ञापन में इसमें जो हमने मुख्य तौर पे मांगी की, पहली मांग हमारी ये थी कि वर्ष 2012 से जो हिमाचल प्रदेश के स्कूल्स के अंदर लेक्चर कंप्यूटर साइंस की नियुक्तियाँ नहीं हुई हैं, उन नियुक्तियों को किया जाए, क्योंकि 850 से अधिक पद अभी भी इसमें रिक्त चल रहे हैं। कॉलेज कैडर में जो पाँच सौ इकसठ पोस्टें अभी निकली जानी हैं, उसमें हम ये डिमांड करें कि कंप्यूटर एप्लीकेशन की एक भी पोस्ट का कहीं जिक्र नहीं है, तो कंप्यूटर एप्लीकेशन की पोस्टें भी उसमें निकाली जाए। तीसरी जिसमें हमारी डिमांड थी कि हिमाचल प्रदेश के सभी स्कूलों में पहली कक्षा से ही कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य किया जाए, ताकि ये मुख्य शिक्षा का अंग बन सके, क्योंकि आज का युग जो है सूचना प्रौद्योगिकी का युग है और सूचना प्रौद्योगिकी के साथ, तकनीक के साथ अगर हमारी शिक्षा व्यवस्था जुड़ेगी तो इसके सकारात्मक परिणाम हमें आने वाले समय के अंदर मिल सकते हैं। इसके साथ साथ हमने हिमाचल प्रदेश के अंदर टीजीटी कंप्यूटर साइंस की पोस्ट को क्रिएट करने की डिमांड की है और सबसे महत्वपूर्ण हमने माननीय मंत्री जी से ये भी डिमांड की है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर आईटी सेक्टर को बढ़ावा दिया जाए, आईटी सेक्टर सेटअप किया जाए, क्योंकि इससे न केवल हमारे प्रदेश की आर्थिकी सुदृढ़ होगी बल्कि यहाँ के युवाओं को रोजगार भी मिलेगा और इससे इस क्षेत्र से हिमाचल प्रदेश के पर्यावरण को भी कोई नुकसान नहीं होगा।
किस तरह का आश्वासन आपको मुख्यमंत्री से मिला?
माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि ये जो मुद्दा है ये गंभीर है, जिस पे विचार किया जाना आवश्यक है और उन्होंने ये पूरा आश्वासन दिया है कि इन सभी मुद्दों को वो संबंधित विभागों को जरूर भेजेंगे और बल्कि माननीय जो हमारे तकनीकी शिक्षा मंत्री हैं रामलाल मारकंडा जी, उनके साथ भी विस्तार से हर पहलू पे इसमें चर्चा हुई है और उन्होंने भी खुशी जाहिर की है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है इस प्रकार के गंभीर मुद्दे को उठाया गया है और वो भी इस तरीके से हमारे साथ पूरी तरीके से आश्वस्त थे कि वो इस दिशा में ज़रूर प्रयास करेंगे और हमने भी उन्हें पूरी तरीके से आश्वस्त किया है कि हिमाचल प्रदेश के जो चालीस हज़ार से अधिक कंप्यूटर शिक्षित युवा हैं वो इस मुद्दे पर सरकार के साथ हैं और हमारी ओर से जो भी सहयोग होगा हम इसमें सहयोग करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं।